हेलो स्टुडेंट्स आज हम एक्सरसाइज 3.3 का कोश्चिन नमबर 3 सोल करेंगे थर्ड कोश्चिन का हम यह थर्ड पार्ट सोल करेंगे तो सबसे पहले स्टेट्मेंट को समझ लेते हैं मतलब अगर एक कोश है क्रिकेट टीम का वह 7 बैट लेता है और 6 बोल लेता है तो उसकी टोटल कोस्ट कितने आती है मिला आके 1750 रुपया आती है find the cost of each bet and each bowl हमें कोस्ट किसकी निकालनी है एक बैट की और एक बोल की कोस्ट आपको अलग लग निकाल के दिखानी है तो स्टुडेंट इसमें ना तो हमें एक बैट की कोस्ट दे रखिया ना बोल की दे रखिया तो इसमें में क्या करना पड़ेगा क्यूंकि दोनों इमें fine करनी है में let करना पड़ेगा तो हमने let कर लिया कोस्ट ओफ वन बैट बी रूपीज एक्स और वन बोल के लिए हमने कोस्ट करे लिया अपनी y ले ली क्यूंकि हमें दीवी नहीं है तो हमें कुछ ना कुछ लेट करनी पड़ती है आप इसके अंदर आपकी क्यूंकि algebraically आपको solve करना है आपको pair of linear equations बनानी है तो according to question हम काम करेंगे इसमें तो 7 bets लिया आपने क्यूंकि 1 bet आपका एक्स रूपीज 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 एक्स का आता है तो 7 bets कितने के हो जाएंगे आपके 7 multiply by x और क्यूंकि दोनों मिला के bets 7 bets प्लस में 6 balls ये दोनों मिला के आपकी cost total आती है आपे जो कि आपकी 3800 है क्योंकि एक bowl y rupees की है तो 6 balls के लिए कितना हो जाएगा आपका 6y यानि कि दोनों के अगर आप addition कर देते हैं तो आपका कितना आ जाता है 3800 रूपी आपकी cost है तो ये तो हो जाती है आपकी first equation अब आप next equation की तरफ चलते हो कि फिर उसने कितना खरीदा 3 bets यानि कि वो ही आपका 3 multiply by x प्लस क्यों करेंगे क्योंकि दोनों cost मिला के हैं bets की भी और bowls की तो total cost आपकी 1750 है प्लस में 5y क्योंकि एक bowl की cost y है तो 5 की कितनी हो जाएगी 5y और दोनों को अगर आप add कर देते हैं इतना हो जाता है आपका 1750 तो यह हो जाती है आपकी यहां से second equation मतलब आपका pair of linear equations in two variables बन चुका है मतलब algebraic लिए आपने अपनी equations को लिख लिए है अब इसे आपको substitution method से हम इसे solve करेंगे क्योंकि इस exercise में हमने 3.3 exercise में सभी questions substitution method से किये हैं उसी को ही discuss करते हों मैं सारे questions solve किये हैं यह आप मेरी previous videos में check कर सकते हैं तो इसके अंदर पर में क्या use करना है? substitution method यूज करके में से solve करना है तो student इसको हम substitution method से solve करेंगे जिसमें हम क्या करते हैं? दोनों equations को पहले लिखे लेते हैं फिर्स्ट equation थी आपकी फिर से आप लिख लीजी एक बर 7x प्लस में 6y is equals to 3800 ये तो है आपकी फिर्स्ट equation फिर आपने लिखनी थी अपनी second equation second equation थी आपकी 3x प्लस में 5y is equals to total add करके कितना आता है आपका 1750 ये हो जाती है आपकी second equation तो आप आपको क्या करना होता है? या तो first equation से आप एक variable को दूसरे variable में change कर लीजिए x की value find कर लीजिए या फिर आप y की value in terms of x find कर लीजिए या फिर आप second equation से भी x की value भी निकाल सकते हैं और जो भी value आप किसी भी एक equation से निकालते हैं हमेशा किसमें put करनी होती है किसी भी variable की find करते हैं चाहे वो x हो चाहे वाई हो another equation में आप पुट करते हो तो माल लीजिए अगर आपने first equation से value निकाली होती x की तो यहां से कितना अता आंसर आपका same आता है आपकी 3800-6y आप उन में 7 यह आपकी third equation है तो आपकी यहां पर तीन equations हो चुकि है first second and third तो third equation आपकी यह आगई है अब आपको क्या करना है from second and third दोनो equations को लेते वे क्योंकि आपने first equation से अपनी value निकाली है तो इसे use कहा करेंगे हैं second equation में दूसरी equation में करते हैं तो यहां पर आपको लिखने की जरूरत है from second and third equation जो भी आपने काम किया है उसका कहां use होगा second and third equations में आपको use करना है तो student अब आप क्या करेंगे जो आपनी third equation से value निकाली इसको put कर देंगे second में इसे हम लिख लेते हैं पहले आपनी second equation को लिख लीजिए जो कि कितनी है आपकी 3x plus में 5y is equals to 1, 7, 5, 0 और क्योंकि आपकी x की value कितनी आई थी अब आपने निकाला यहां से इसको वह लिख लीजिए फिर आप पटा दीजिए गए उपर put करके 3,8,0, minus में 6y divided by 7 तो अब आपने यहां पे x की जग़ा पे value को replace कर लिए second equation में जो भी थी उसको as it is यहां पे लिख देना है 3,8,0, minus का 6y और divide में कितना है आपका 7 और plus में कितना है आपका यहां से 5y is equals to 1, 7, 5, 0 अब क्योंकि यह आपका यहां 3 भार है तो यह अंदर जो bracket के अंदर value जन से क्या होगा multiply 3 को 3,8,0, से किया तो आप करके देख सकते हैं इसको rough में 1,1,4,0 आता है आपका minus में 6,3 जा कितना हो जाएगा student आपका 18y और divide में क्योंकि आपका 7 है plus में आपका आपका आजाता है minus में 18y और यहां से आपने देखा 1,7 जा 7,7,5 जा कितना होता है यहां से आपका 35y is equals to 1,7,5,0 अब आपको क्या करना है इसके नीचे 1 है यह 7 multiply हो जाएगा right side में जाके 1,7,5,0 से और अब आप क्या कर लेते हैं इसको आगे solve करेंगे आगे आपको क्या करना है यहां से तो आपका 1,1,4,0 और value क्या थी आपकी minus का आया था 18y और plus में आया था 35 क्या बचा था आपका minus का 18y plus का 35y और is equals to कितना आगे आपका 1,7,5,0 इसको multiply कर लेंगे 7 से 7 divide में तो उपर आके multiply में हो जाता है यह बच आपका 1,1,4,0 यह आपका क्योंकि plus का sign है 35 बड़ी larger quantity है minus 18 आपका smaller है तो plus का 35y minus 18y अगर आप करते हो तो plus का कितना बचता है 17y और यह जो side आपके multiply होके जाती है आप ही roughly करके देख सकते हैं 122 जादा बड़ी calculation नहीं थी तो अब आप क्या करते हैं variable एक तरफ और आपका जो constants हैं उनको आप कर लेते हैं एक तरफ यह एक बड़ का आपने sign लगा दिया है यहाँ पर यह implies का sign है तो यहाँ है आपका 122 50 minus में जो आपका right side में आ जाएगा तो यह कितना हो जाएगा minus में हो जाएगी quantity अब आपका क्यूंकि y एक तरफ 17 multiply में डिवाइड में चला जाएगा अगर आप इसे minus करके लिखते हैं तो आपका कितना आ जाता है 8 5 0 और डिवाइड में आ जाता है आपका 17 17 से अगर इसे डिवाइड करते हैं तो आता है आपका 50 तो 8 5 0 divided by 70 is equal to 50 मतलब y की cost आपके कितनी आ गई 50 लेकिन y था क्या आपका y आपके किस की cost थी bowl की cost थी student तो each cost आप से निकलवाई गई थी each bowl की एक bowl की cost आप से निकलवाई गई थी तो एक bowl की cost आपके कितनी आ गई 50 रूपीज आ जगती है आप क्यूंकि आपको x भी fine करना है आप x की value आप लिख चुके थे यह आपकी student ध्यान होगा आपको कौन सी equation थी आपकी third equation थी तो अब इसको क्यूंकि इसे आप pause करके आप rough notebook में लिख सकते हैं इसको आप यहाँ से हटा लीजिए और x की value यहाँ find करके दिखा दीजिए तो यह आप हटा लिजिए calculation आप कर चुके हो इसे आप pause करके भी लिख सकते हो अब हम इसे क्या कर देते हैं x की value और निकाल देते हैं क्योंकि यहाँ पे आप x लिख चुके हो x की value यहाँ से कितनी बचती है इसे आप यहाँ इस तरह से लिखिएगा 3800 आप अपनी notebook में जब करके दिखाएंगे तो last में इसे put करके दिखाएंगे बीच में नहीं last में बिल्कुल जब आपका question y आ जाता है फिर से आप लिखेंगे from third equation यहाँ पे भी आप लिख सकते हैं ब्रेकेट में डालके from third equation अब आपको third equation का use करने इस तरह से लिख सकते हैं और minus में 6 y की value कितनी आई थी आपकी 50 वो आपने put कर दी divided by 7 तो x की value कितनी बचती है 3 a double 0 minus का 300 divided by 7 यह आपको पता है कितना बचेगा 3 5 double 0 divided by कितना आजाएगा आपका 7 यहाँ से कितना आजाता है 500 तो x की value student आपके कितनी आगई 500 और y की कितनी आई थी आपकी 50 तो आप यहाँ पे आप लिख लिजिए जो कि आपको निकालना था कि x आपका कितना बचा है यहाँ से 500 और यह आए आपका 50 50 यह आपकी बोल की cost है और आप चाहें क्योंकि आप अपने जो solution है अगर उसको verification करना चाहते हैं, verify करना चाहते हैं तो वो अच्छी बात है इससे क्या होता है कि आपको conclusion ने बिल्कुल सही निकला है इस बात का आपको confidence आजाता है कि आपने जितनी भी calculation की है वो बिल्कुल exact है आपका solution exact निकला है, आपका answer correct है तो यहां से अगर हम first equation से देखते हैं तो 7 को x से multiply किया 7 को x से करेंगे तो कितना आ जाएगा 350 क्योंकि x की value कितनी है 500 है, 6 को इस से करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका 300, total करके कितना आएगा 3800, ऐसे ही अगर हम second equation से देखते हैं तो यहां x की value कितनी फूट करेंगे 500, तो 500 को 3 से किया है तो कितना आ गया, 1500, प्लस में 5 into में y, 5 को किस से करेंगे 50 से कितना आ जाएगा, आपका यहां से 250, अगर इन दोनों को भी जोड़ देते हैं तो कितना आ जाता है, 1750 तो यहां से आपकी verification भी हो जाती है student अगर paper में आपको बोला जाता है exam में या test में, कि आप verification करके दिखाएं तो आपको करके दिखानी है otherwise यह काम आपको roughly अपना check करके देखना है कि आपके answers एकदम correct निकले हैं या नहीं निकले हैं आपके कोई mistake तो नहीं रहे गई है question के अंदर तो student मुझे लगता है, यह question आपको समझ में या पर आ गया होगा, आने वाली videos में question 3 के another parts करेंगे thanks